पहली क्या है, अगर आप गोल बिल्ड करना चाहते हैं, इनसाइट जनरेटिंग क्वेश्चंस करिए अपने आप को। इनसाइट जनरेटिंग, हाँ, मैं एग्जैक्टली चाहता क्या हूँ अचीव करना। जब आप अपने आप से पूछोगे तो दिमाग में आंसर आएंगे। हाँ, ये गोल मेरे लिए महत्वपूर्ण क्यों है, क्या ये क्या का, मैं क्यों इस गोल को अचीव करूं, क्यों अचीव करूं, क्यों, क्यों, क्या मिलेगा मुझे इससे, क्या मिलेगा, आउटकम और पर्पस एस्टैब्लिश होगा इससे। अपने अंदर पूछो, आंसर आएगा आपको। हम्म, ये पहली शुरुआत है। मुझे किस किस की जरूरत पड़ेगी इस गोल को अचीव करने में, आ, मुझे क्या क्या तकलीफें आएंगी इस गोल को अचीव करने में, कौन कौन होगा जो मेरी मदद कर सकता है। एथलीट भी ना सुबह चार बजे रोज बोन चिलिंग कोल्ड ठंडी हवाओं के बीच में सुबह चार बजे मैदान में क्यों पहुंच जाता है? कोई मजा नहीं आ रहा उसको वहां पे। हाँ, उसको वहां पे क्या मिल रहा है मैदान के अंदर? कोई पार्टी नहीं हो रही। सुबह चार बजे जंग खड़ा हो जाता है मैदान में जाके, क्योंकि उसको क्लियरली दिख रहा है कि वो पोडियम पे खड़े होकर के गोल्ड मेडल पहनेगा और उसके देश का राष्ट्रगान चल रहा होगा। गोल ना इजी नहीं होने चाहिए, वो होने चाहिए जो आपको फोर्स करे, तंग करे। क्रिएटिव विजुअलाइजेशन की बात कर रहा हूं मैं इस समय, तो पकड़ के रखना इस मुद्दे को कि अपने आप से ऐसे सवाल पूछो कि एक साल, तीन साल, पांच साल, दस साल में आप कहां पहुंचने वाले हो। हाँ, मैं क्या अचीव करूंगा जब तक मैं रिटायर हो जाऊंगा, मेरी सैलरी उस समय कितनी होनी चाहिए, मैं एंटरप्रेन्योर होऊंगा कि एम्प्लॉय होऊंगा, मैं प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन किस प्रकार की चाहता हूं अपने जीवन में, मुझे क्या एजुकेशन की जरूरत है आने वाले समय में, मैं अपने आप को कैसे डेवलप करूंगा, कौन सी इंडस्ट्री में मैं जाऊंगा, मेरे लिए आइडियल जॉब कैसी होगी, मैं क्या प्रैक्टिस करूंगा, किस प्रकार की डाइट लूंगा जो मेरे को ताकत बना के देगी, मुझे किस तरीके का मकान खरीदना है अपने लिए, मैं किस प्रकार की नई हॉबी जनरेट करूंगा। पहले आप विजुअलाइज करते हो तब आप मटेरियलाइज करते हो। Losers visualize the penalties of failure, but winners visualize the reward of success. उनको रिवॉर्ड ऑफ सक्सेस दिखाई पड़ता है, उनका गोल, उनका पर्पस एस्टैब्लिश होता है। As we visualize the future achievements, we should be able to write them down, क्योंकि सक्सेस क्या है, ये एक प्रोग्रेसिव रियलाइजेशन है। और आप जब विजुअलाइज करते हो, इनसाइट जनरेटिंग प्रश्न पूछते हो, तो अंदर से पर्पस एस्टैब्लिश होता है। If you can imagine it, you can, if you can visualize it, you can create it. हाँ, आप ये प्रोडक्टिव, आप ये पंद्रह मिनट के लिए विजुअलाइजेशन अगर आप रोज करते हो तो आपके बचे हुए सोलह घंटे बहुत भयंकर प्रोडक्टिव हो जाते हैं। आप विजुअलाइज करिए अपनी सक्सेस को, तब एक्शन लीजिए। It all depends what you visualize. Learn to think like a winner. Think positive and visualize your strength. आंख बंद करो रोज पांच मिनट, रोज का पांच मिनट आंख बंद करके अपनी विजुअलाइजेशन करना, मैं कहां पहुंचना चाहता हूं, क्या करना चाहता हूं, आपको तूफान बना देगा पूरे दिन में। आपके जो नौ घंटे वर्किंग आवर है तूफान हो जाएंगे। हाँ, where are people who don't have goals? That's my question to all of you. वो कहां हैं लोग जिनके कोई गोल नहीं होते? ये मेरा प्रश्न है आपसे। जो बिना गोल के लोग होते हैं ना, ये वो सत्तानवे परसेंट लोग होते हैं जो तीन परसेंट लोगों के यहाँ जाके नौकरी करते हैं, क्योंकि उनके पास कोई गोल ही नहीं है। It always seems impossible until it is done. Start visualizing. Simple.